तो आज मैंने चैलेंज लिये कि मैं 24 गंटों के अंदर करने वाला हूं कुछ हाड़ेस्ट क्लचेज पर आगे बढ़ने से पहले एक सब्सक्राइब कर देना और एक और बात गाइस एंड लाइक भी कर देना यार सो लेट्स गो शोकाइस पहला मैं करने वाला हूं वह रवाब डानी एंब डानी एंबहुक के तो यह पर गाइस में आ चुका हूं तो पहले हैं रेख करेंगे पहले हम करेंगे तो तक यसकर काफी रहेगा औन आई इसके अंडर हमागा भाह ऑड़ यह लाव ओना है तु टूम लावालेज है आउवराब एक है था यहाँ लावा एक हम यह आपर एक माद बर एक dependence है अब मुझे इसको पूरा फिल करने का है तो फिर से करते हैं अब फिल तो करना है तो ओके सो गाई यहां पर मैं आ चुका हूं और मुझे नहीं पता कि क्यों मैंने इतनी जादी बोट्स लेली अपने इंवंट्री में मैं करने वालों फॉर्स्ट ट्राय वह भी क्रियेटिव में देख सूं कैसा रहता है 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 तो गायर करते हैं ट्राय ओके यह ओ भाइ कितनी कादाशा नदा हिए अब मैं करने संप लई ओग इस को करते हैं गयँसां के रिख लाघार रहा हुं बना दिए इसको करते हैं गई को के अंदर हां जथें हैं ल्होई कहांसे ठार हbridge इसमें सब कुछ सेट अप करके आता हूं एंड लेट्स कूँ तो क्या मैंगा इस यहां से यहां तक जा सकता हूं बोट क्लेच करके तुमसे नहां हो पाएगा कि वोगया क्या समझ रख रहे तुम्ने तो चलोगाई यार अम नेक्स ड्रांट पर चलते हैं अपने और देखते हैं क्या करना है तो गाईस अब मैं करने वाला हूं बोट क्लच जो कि kind of easy है और चलो करते हैं ओके आईज यहाँ पर मैं आ चुका हूँ तो यहाँ पर मैंने बिल्ड भी बिना लिया बहुत बढ़िया वाला तो यहाँ से गाईज मैं नीचे तब जाओंगा और ओ भाई फर्स्ट अटेंप्ट में खतम तो गाईज अब मैं करने वाला हूँ वन ओफ दे हाड़ेस्ट क्लच इसमें गाईज मुझे हवा में क्राफ्टिंग टेबल बनानी है एंड लावा के अंदर प्लेस करनी है एंड वहा से दरवाजा बनाना है नीचे प्लेस करके गोल्डेन एपल खाके करना है एंड हमारा क्लच हो जाएगा सक्राफ्टिंग टेबल यह मैंने लूंच कर रहे है तो क्यों नादग। nतो हम वाला करके थोके तो गईज यहाहां पर मैं आच कुका हूँ नैजर में के बच गया गोल्डन एपल एंड टिक डाउं ओ भाई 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 उपर से लावा गया भाई टैकरो एंड गाइस यहां पर हमारा हो चुका है एक दम खदरनाक वाला क्लच वह भी ईजिएस टेवान अफ दई इस लगा अभी तक का फिर्स्टेप्ट में ओ गया तो गाईज यार अब मैं लेडर क्लच करने वाला हूं तो लेट्स गो ओके सो गईज यहां पर मैं ट्राइ करने वाला हूँ लेडर कलच और यह मैंने बहुत बारी कर रख है तो यह मेरे लिए बहुत ज़्यादा एजी है और यह मैं फॉर्स्ट एटेम्ब में करने वाला हूँ तो ओ भाई हो गया बहुत ज़्यादा ही एजी है यह यह हाड़ेस में तो आता ही है पर फिर भी पर मैं कर लेता हूँ तो लेट्स गो जो मैं अब कलच करने वाला हूँ उसमें गईस मुझे सैडल चाहिए और फिशिंग रोड चाहिए से स्ट्राइडल परता नहीं क्या नाम है उसको खीचूंगा एंड सैडल से क्लच कर दूगा यह बहुत मुश्किल होने वाला है तो लेट्स को ओके सो मैंने आगे जाल रहू हूँ मैं लेट्स को और मुझे नीचे एक दिख रहे हैं ओके ओके भाई आजा एंड आगया एंड ओ भाई कर दिया भाई बहुत मुश्किल था इसके पहले भी मैंने कर रहे हैं दो तीन अटेम्ट इसमें मेरे दमाग खराब होगा था जो कि मैंने वीडियो में नहीं डाला है तो भाई इतना खतरनाग एंड चलते हैं गईस अपन क्लच को करने में हमें बोट को हवा में डालना है और शिफ्ट दबान आ यह ड्रीम को करते वो देखा होगा इसको घासट ख्लच भी बोलते हैं एंड गास तो मिलेगी नी तो हम ओवरवां में कर रहे हैं तो लट्स को ओके सो वैस्ट यहां पर मैं आ चुका हूँ एंड यह पकड़ने है ओके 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 ओए एंड हो गया गाईज इजी क्लच यह मुझे इजी लगा तो चलते हैं नेक्स्ट पर तो यार यह थोड़ा सा एजी है बट मुश्किल है तो इसमेन मुझे लास्ट में आके शिफ्ट दबाना होता है एंड यह तो लेट्स गो देखते हैं और तो यहां पर भी मैंने कर लिया यह बड़ी आसा जो कि फॉर्ट त्यर्म में हो गया था अब चलते हैं लास्ट क्लच पर सो गाईज यह होने वाले हैं हमारा फाइनल जो कि होगा बौट क्लच यह ड्रीम का बौट क्लच है जो कि बहुत ज्यादा ही मुश्किल है और चलो तो यहां पर मैं फर्स्ट ट्राइम करता हूं और यार कितना मुश्किल है यार यह होता यूद्य ओपी भाई ओके इस यह मैंने गाइस तीन चार घंडों तब करा है यार और यह मेरे से वह नहीं रहा था लिटरली यह मैं बार बार गाइस मरें ही जा रहा था एन गाइस में मरे ही जा रहा था भाई इतना मुश्किल फ्रच था ये बड़ यार लास्ट में कुछ ऐसा होता है जो कि मैंने कभी सोचा नहीं था मैं लिटरली छोड़ने वाला था लिटरली मैं सोचा कि कल करूंगा पर लास्ट में ये होता है ओके यार अरे भाई अब वाई यार वाई लेट्स कू भाई अब जाके वह है वीडियो चालू है ना यार तो गाइस मैंने भी एक लच कर लिया था एंड गाइस आज की वीडियो के लेत नहीं